अलो फ्रेंज नमस्कार, वेरकम तू मैं चैनल निनि, मैं अरिंदर कौर सिंग, आज बेबी फ्रॉग की घेर, फ्रिल, जो बेबी फ्रॉग की टॉप के नीचे घेर लगाते हैं, उस घेर पे स्मोकिंग बना रहे हूँ, स्मोकिंग से आटोमेटिक फ्रिल आएगी दोस्तो, बहुत सुन्दर आप भी बनाईएगा चलिए आज मैं ये बनाना बताती हूँ आपको चलिए बनाते हम और आप मिलकर इसे बनाते हैं हाँ दोस्तों ये डॉट्स डॉट्स मैं लगाएं आदा आदा इंच पर इस पर हमें स्मोकिंग करनी है ये दो डॉट्स को जोड़ करके ये पुरी घेर पर तीन लाइने बनाई है तीन लाइन ही स्मोकिंग की बनाएंगे हम तो ये देखिए दो डॉट्स को चोड़ेंगे दो डॉट्स को पकड़ के उसको स्टिच जोड़ेंगे दोनों को फिर दो लाइन दो बार पक्का करेंगे देखिए यह देखिए पहला डॉट फिर उसके बाद दूसरे डॉट को भी पकड़ेंगे साथ में और रेड कलर का दागा मैंने सुवी में डाला हुआ है इस तरीके से पूरी लाइन बनाएंगे देखिए दो डॉट्स को जोड़ करके अब हम उसे उसे सिल देंगे इस तरीक इंच नीचे जाके फिर दो जोड़ेंगे अब स्वी को इस तरीके से लेके जाएंगे घुमा के देखिए बस एक बार ही घुमाना है उसको ऐसे घुमा के हम नेक्स्ट पॉइंट पे ले गए नीचे वाले पॉइंट में बहुत ही सुंदर लग रहा है यह देखिए अब न नीचे से उपर वाले इस बिंदू पे लाएंगे दो डॉट्स यह देखिए हमने उपर के दो जोड लिये हैं अब नीचे से हमें उपर आना है तो सिर्फ एक बर सुई को घुमाएंगे फिर से वही पोसेस करेंगे यह देखिए सुई लगके घुमा के हम उपर वाले पाइंट पे आ जांगे फिर इन दो पॉइंटको जोड किứngके इसको जोड़ hop इन फ़ागे के हम दहां से थोड़ा मजबूत करनेंगे हम कि देखिए तो बार इस तरीगे स्वानित करतेंगेहं घुमा nou थैट। मजबूती आजाए उस चीज में अब हमें यहां से नीचे जाना है यहां से हमें जो आधादा इंच के हमने गुमाना है आप सूई को घुमाना है उस पॉइंक तक एक बार अब हमागे हम नीचे के point away से लेके आएंगे और यहां पर फिर हम उसे मजबूत कर देंगे दो बात यहां जोड़ के मजबूत कर देंगे का आजी मजबूत हो गया है एक बार और अब हम इस point से उपर के point में जाएंगे V जैसा बनेगा आधा इंच नीचे ये देखिए नीचे आए फिर उपर आए अब यहाँ से फिर उपर जाएंगे उपर के दो points को joint कर लेंगे यह हमने joint किया अब यहाँ पर हम सुई को एक बार गुमा के उस पॉइंट तक पहुचा देंगे अब हमें इसे थोड़ा मजबूत करतेंगे स्टिच करके यह मजबूत करते लिया हमने एक बार और कर देंगे वहां तक यह अच्छा मजबूत हो जाए अब हमें वहां से नीचे आना है कि वी वी इस तरीके से बहने जाएगे अब नीचे के दो पॉइंट जोड़ेंगे कि वहां हाथ में पकड़ देंगे तो उपपर से सिलाई सुई को वैसे ही गुमाएंगे कि हम ऐसे एक बार गुमाएंगे जो नीचे वाले पॉइंट तक पहुंच जाएगे उसका यह देखिए पहुंच गया अब यहां हम फिर थोड़ा मजबूत कर देंगे कि दो बार करेंगे यहां तो यह हो गया अब हमें यहां से उपर लेके जाना है अब हमें उपर लेके जाना है इसको यह दिखिए उपर से दो पॉइंट्स को जोड़ेंगे यह देखिए जोड़ लिया हमें अब यहां पर हमें फिर रसुई को इस तरीके से गुमाना है एक बार ऐसे गुमाके लेके कि उस उपर वहेद पॉइंट्स में पहुंच जाए अब इसको पूरा मजबूत कर देंगे यह देखिए एक बार और इसी तरीके से हमें दो इंच बनाना है इस को अब नेक्स्ट आ जाएगा अब हमें नीचे जाना है उपर पहुंच गया है अब हमें तीन लाइन बनाएंगे अभी रेड से है फिर पिंक से कर देंगे फिर लास्ट वाली ग्रीन से कर देंगे इस तरीके से लग भग दो स्मोकिंग का एरिया हो जाएगा आटोमेटिकली फ्रिल बन जाएगा बहुत ही सुंदर यह देखिए और इसी तरीके से स्टिच करेंगे बॉड़ी पे हमने उपर की बेबी को इस तरीके से कि हम यहां से उपर ऐसे फ्रिल देखेगी नीचे इसी इसी लिए मैंने इसको से स्टिच अभी से कर दिया है ताकि मुझे जब फ्रिल लगानी हो तो एस इट इस उसके बेबी फ्रॉग के टॉप में इसको जोडा जा सके ऐसी यह देखिए अब सेकंड रो हमारी स्टार्ट यह देखिए सेकंड रो है पिंक से कर रहे हैं हम इसे एक ही बार सुई को घु अब उसको नीचे से हमें उपर लाना है तो एक बरस भी घुमा के उपर पहुंचा देंगे यह देखिए बहुत ही इजी है बिगनर्स भी बहुत अच्छे से बना सकते हैं इसको और बहुत खुबसूरत बहुत ही खुबसूरत फ्रिल आएगी इससे और बेबी फ्रॉग त तो दोस्तों आप भी बनाएए इसे बहुत इजी है यह देखिए एक बार सुई घुमा के हम नीचे लेके आ गए हैं यहां दो बार मजबूत कर देंगे तीसरी रो हम ग्रीन से कर देंगे यह सेकंड रो हमारी लास्ट पॉइंट पे है बस यह स्टिचिंग के लिए थोड़ा सा कप्ड़ा छोड़ देंगे वो हमने वो स्टिचिंग के लिए छोड़ दिया है यह वाला हिस्सा हमारा अब तीसरी रो हम फिर बनाएंगे तो इतना करीब बहुत सुन्दर लगेगा बेबी फ्रॉग पे एक रो और बनाते हैं इसको फ्रेल आटोमेटिकली आजाएंगे एक रो और चाहिए इतना भी थोड़ा कम है एक रो हम अब ग्रीन कलर के धागे से बनाते हैं इसको यह इस त इतना दोस्तों देखिए इसको कम्प्लीट कर रहे हैं इसी तरीके से हम इसे बनाएंगे करीब करीब दो इंच बहुत ही सुन्दर लगेगा यह फ्रॉग की ब्यूटी को बहुत ही बढ़ा देगा अभी ग्रीन कलर से हमने इसको स्टार देखिए ग्रीन धर्ड रो हमने ग्रीन कलर बनाई है और इसको भी सेम प्रोसेस करेंगे एक बार सुई को पिरो के उपर पहुचाएंगे फिर एक बार सुई को पिरो के नेक्स्ट जो नीचे बिंदू है दो नीचे बिंदू को जोड फिर हमने ब्लू फिर हमने बेबी पिंक करा अब ग्रीन है तेको नीचे सुई को पिरोग करके हमने नीचे पहुंचाया अब हमें ओपर पहुंचाना है और थोड़ा सा मजबूत करके दो बार करेंगे इसको फिर से नीचे लेके जा रहे हैं हम इसको बहुत ही अच्छा लग है करीब दो इंच हमारा यह जो तीसी लाइन है इससे हमारा दो इंच की स्मोकिंग है कम्प्लीट हो रही है दोस्तों देखिए बहुत ही खुपसूरत बस एक बार पिरोग करके हम उपर लेके आए है बहुत ही सुदर लग रहा है ग्रीन कलर करीब दो इंच की स्मोकिंग हमारी हो रही है देखिए दो बार हम उसको पक्का कर देते हैं और एक ही बार सुई को घुमा के उपर ले आते हैं फिर यहां दो बार पक्का करते हैं फिर से सुई घुमा के हम नीचे लेके जाते हैं द लगा और विप कि लागए है इस हमारी यह से फ्रील बन गया है और हमें यह जपीज लगाना है उपर से हमें स्टिच कर लिया है इसलिए हमें पदा था कि बॉड़ी देविस इसी तरीके से ब्लाव सामेश चोड़ेंगे कि हम गले में भी लगा सकते हैं गले में भी सेम बना के गले में बहुत सुन्दर गले में फ्रिल लगानी है तो स्मोकिंग बना के लगा जा सकती है अभी हम लोग तो इसको फ्रिल में लगा रहे हैं अभी तो घेर है ये तो फ्रॉक का बहुत ही सुन्दर लगेगा दोस्तों बहुत ही सुन्दर आप भी बना स्मोकिंग यह फ्रॉक का घेर है बेबी फ्रॉक का बेबी शिक्स मन्थ टू ट्वेल मन्थ की बेबी के लिए यह फ्रॉक बना रहे हैं उसका घेर हमने इस स्मोकिंग से किया है दोस्तों देखो ऑटोमेटिक फ्रिल देखो automatic frill बहुत सुंदर बन गई यह हमने smoking करी है अब हम उस बेबी के लिए और यहां से ऐसे stitch करने stitching का भी बताऊंगी अभी मैं इसी को stitch करके बताऊंगी दोस्तों बहुत सुंदर है बहुत ही लाइक कीजिए दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि भी भी बनाएं थेंक यूँ